इधर हेमन्ट सुरेन के चौपाल के आयुजन के बाद प्रदेश भाजपा के प्रवक्ता प्रतूल साहदेव ने हेमन्ट सुरेन की ट्वीटर चौपाल को फरजी चौपाल का रार दिया। उन्होंने कहा कि जार्खन मुक्ती मोर्चा ने जिस तरीके का चुनाओ में वोर्तरों के बीच हाइप बनाने की कोसिस की है उससे लगा जैसे मानो ट्वीटर ने हेमन्ट को नोयता दिया हो जबकि वास्तविक्ता में या पूरी तरीके से प्रायुजित कारेकरम था। और पत्थर जैसी है जिसका ये वह परियोग करके फेक देंगे। प्रतूल ने कहा कि हिमन्ट के सरयोगी दलों को भी सर्म आनी चाहिए कि वे जीस जामुमों की पूच पकड़ कर चल रहे हैं वह एक राजनीतिक हैसियत को कंकर पत्थर से जादा नहीं समझता। प्रतूल ने कहा कि जार्खन नुक्ती मोर्चा को ये बताना चाहिए कि उसमें इस कारिकरिम के लिए ट्वीटर को कैसे भुगतान किया है। उन्होंने कहा कि सोहराई भवन पर अवेट कबजों की बात अस्थानिय नीती को परिभासित नहीं किये जाने का प्रस्ण उथता है। या पूरे तरीके से प्रायोजित कारिकरम था। संचालक की भूमिका में ते वो सिर्स हेमंत के मन चाहे प्रश्णों को ले रहते हैं। और आज के जो ट्विटर के चौपाल की जो सबसे शर्मनाग बात थी कि हेमंत ने महागडबंधन के अपने घटक दलों जाकर मिकास मोचा फॉम्रेस राजत को कंकर पत्थर की संग्या दे ली। उनने कहा कि आगे बढ़ने के लिए कंकर पत्थर का भी प्रयोग किया जाता है। तो अब इनकी राजनेतिक हैसियत कंकर पत्थर जैसी है इनके महागडबंधन के सवयोगियों की। इनने खुद सोचना चाहिए कि हेमंत इनके बारे में क्या नजरिया रखते हैं। तो हम इसे तो बड़ा शरवनाक मानते हैं कि अपने सवयोगियों को कुई कंकर पत्थर से सुनना करें। तो इसे आप आपके जो पाटी है इस चीज को किस रूप में आप देख रहे हैं। यह उनकी आउकात बताता है कि वो अपने सवयोगी दलो के बारे में क्या सूचते हैं। कीडे मकोय, कंकर पत्थर ऐसे आप संग्याएं सुनते हैं ऐसे चीज के लिए जिसका कोई महत्व नहीं होता। तो हेमत नहीं तरीके से कंकर पत्थर बता दिया अपने सवयोगी दलो को और जो इनकी आज की चौपाल थी। उसका इन्होंने एलेक्शन कमिशन से विदिवाद पर्मिशन नहीं लिया था। तो हमने फॉर्मल कंप्लेइन भी कि एलेक्शन कमिशन में कि विशुद रूप से चुनाव सजुड़ा राजनेती कारिकरम है और इस पर कारवाई होनी चलिए। तो उन्होंने क्या कहा। देखेंगे वो इसकी चार्ज करेंगे।